हेलो welcome friends guys आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं de addiction centres के बारे में। गाइस जिसको आप नशा मुक्ति केंद्र के नाम से भी जानते हैं। गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि भाई क्या रियलिटी होती है de addiction centres की, जो नशा मुक्ति केंद्र उनकी क्या सच्चाई होती है। गाइस कई बार जब पेशेंट को नशा मुक्ति केंद्र में भर्ती किया जाता है तो कई बार क्या है, एक जो क्वेश्चन चल रहा होता है पेशेंट के रिगार्डिंग, वो यही चल रहा होता है कि भाई जब पेशेंट को भर्ती किया जा रहा है तो कहीं उसके साथ कुछ गलत ना हो। गाइस जो उसके गार्जियन होते हैं पेशेंट के, उनके दिमाग में बस एक ही बात यही आती है कि भाई कहीं उनके पेशेंट के साथ कोई क्या है गलत तरीके से कोई बर्ताव वगैरह या कुछ गलत ना हो। गाइस आज के इस वीडियो में हम जो गार्जियन की चिंता है उनके बारे में बात करेंगे और एक पॉइंट ऑफ व्यू देखेंगे आपके de addiction centre का। गाइस जब आप इन दोनों पॉइंट ऑफ व्यू को समझेंगे तो गाइस आप समझ पाएंगे कि भाई क्या रियलिटी है। तो गाइस इस वीडियो को आप पूरा देखिए, इस वीडियो में आपको प्रॉपर वे में समझाने वाला हूँ। तो गाइस देखिए, सबसे पहले बात आती है कि भाई गार्जियन की। गार्जियन क्या है, पेशेंट को लेके गया, अब वो क्या करेगा, de addiction centre में जाएगा। अब वो अपने पेशेंट को यहाँ रखना चाहता है। अब देखिए de addiction centre के पास जब पेशेंट आता है, गाइस जब पेशेंट de addiction centre में आ गया, गाइस जब de addiction centre में पेशेंट आ गया तो de addiction centre क्या करेगा, ऑब्वियस सी बात है कि एडिक्शन को छुड़ाने का प्रयास करेगा। अब गाइस ये तो आपको पता है कि भाई ये तो बिल्कुल नॉर्मल बातें हो गई, बट गाइस यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है कि भाई कुछ गलत ना हो, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो गाइस देखिए, आपको अपने पेशेंस के साथ पहले तो काम करना पड़ेगा। गाइस जब एडिक्शन की लत होती है तो उसको छुड़ाना क्या काफ़ी मुश्किल होता है। अब गाइस इस लत को छुड़ाने के लिए काफ़ी बार क्या है, de addiction centre में पेशेंट को रख दिया जाता है। अब गाइस जब de addiction centre में रखते हैं तो देखिए कई बार उसकी जो समस्याएं हैं वो थोड़ी बढ़ भी सकती हैं और गाइस कई बार समस्याएं कम हो जाती हैं। लेकिन गाइस देखिए होता क्या है, जैसे सपोज करिए किसी व्यक्ति को किसी चीज़ का एडिक्शन हो गया, जैसे सपोज करिए दवाइयाँ खाने का, या किसी को भांग खाने का हो गया, या किसी को क्या है जैसे गांजा हो गया, या कोई भी चीज़ हो गई, इसको खाने का एडिक्शन हो गया। तो गाइस होता क्या है, ये सब जो नशीले पदार्थ होते हैं इनको खाने से जो माइंड होता है वो क्या है धीरे धीरे जो काम करना क्या है बंद कर देता है। मतलब जो उसकी एक्टिविटी वो थोड़ा थोड़ा क्या है कम कम होने लगती है और जो सोचने समझने की क्षमता होती है वो क्या है जाने लगती है। अगर सोचने समझने की क्षमता जब जाने लगती है तो जो पेशेंट होता है वो अपने घर वालों के साथ, बाहर वालों के साथ, अगल बगल जो व्यवहार है उसका क्या है थोड़ा रूड हो जाता है और जो पेशेंट है वो अकेला रहना चाहता है।
अब गाइस ये जो व्यवहार है इसको क्या है, एक दिन में नहीं बदला जा सकता है। गाइस इसके लिए क्या है, कोर्ट सकते हैं, वो होता है de addiction centre की तरफ से। गाइस de addiction centre में कोई ऐसा नहीं कि भाई आप तीन महीने रख दो तो एडिक्शन हट जाएगा, या छः महीने रख दो तो एडिक्शन हट जाएगा, आठ महीने रख दो तो एडिक्शन हट जाएगा। गाइस देखिए एडिक्शन सेंटर में क्या होता है ये समझिए ध्यान से। जो आपका de addiction centre होता है उसमें देखिए एक बात ये करी जाती है, जैसे कोई भी पेशेंट गया मान लीजिए, अब देखिए वहाँ पर क्या है, जो अच्छे एडिक्शन सेंटर होते हैं उनका देखिए देखिए क्या एक रूटीन फॉलो किया जाता है कि भाई सुबह इतने बजे उठना है, इतने बजे नाश्ता मिलना है, इतने बजे पेशेंट ये काम करेगा और इतने बजे उनका लंच होना है, इतने बजे उनका डिनर होना है, मतलब पूरी जो दिनचर्या होती है वो डिसाइडेड होती है। और अगर कुछ छोटे मोटे फंक्शंस होते हैं वो भी क्या मनाए जाते हैं। अब गाइस यहाँ पर बात यह कि भाई de addiction centre क्या है, कई बार क्या है, कई बार आपने सुना होगा कि भाई क्या है पेशेंट के साथ कई बार गलत हो जाता है। ये चीज़ें गाइस बिल्कुल सुनी होती हैं और गाइस कई बार ये आपने सुना कहीं ना कहीं होगा। और गाइस आप किसी ना किसी शहर में तो ज़रूर रहते होंगे, तो गाइस आपको पता होगा कि भाई आपके शहर में जो भी de addiction centre होगा उसके बारे में कुछ ना कुछ बातें आपको पता होंगी। अब गाइस देखिए एक बात ये ध्यान रखिए कि कभी भी पेशेंट को जब de addiction centre में किया जाता है तो पहले de addiction centre के बारे में पूरी जानकारी ले लेनी चाहिए। अब जानकारी के संबंध में यह है कि भाई आप जिस काम के लिए पेशेंट को भर्ती कर रहे हो क्या वहाँ पे वो काम हो रहा है? सिर्फ ऐसा तो नहीं केवल उसको क्या वहाँ बाँध बाँध के क्या रखा जा रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं। गाइस कई बार तो ऐसा होता है कि भाई जो de addiction centre होते हैं वो क्या विदाउट रजिस्ट्रेशन क्या चल रहे होते हैं। गाइस क्या ऐसा तो de addiction centre नहीं है? गाइस ये सब चीज़ें आपको पहले क्या चेक करनी पड़ेंगी। अब गाइस आप वहाँ जाके पता नहीं कर सकते हो। अब देखिए काफ़ी आज की डेट में क्या यूट्यूब चैनल आ गए हैं, आपको पता है आज की डेट में ऑनलाइन का ज़माना आ गया है। और गाइस जो अच्छे आपके de addiction centre हैं वो क्या है ऑनलाइन आ चुके हैं। क्यों आ चुके हैं ऑनलाइन? क्योंकि उनको पता है कि भाई मैं अच्छा काम कर रहा हूँ, उनको पता है कि भाई मैं अच्छा काम कर रहा हूँ तो मुझे अपनी रियलिटी ऑनलाइन दिखाने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और गाइस जो एडिक्शन सेंटर अच्छा काम नहीं कर रहे हैं या थोड़ा हो सकता है गलत काम कर रहे हों, अब गाइस किसी पे आरोप तो हम नहीं लगा सकते हैं भाई, अब उसके अंदर की जो रियलिटी है भाई वो तो वही बता सकता है जो उसके अंदर हो। लेकिन आपको ये समझना है कि भाई यदि आप पेशेंट को भर्ती करने के लिए जा रहे हो, आपके पास कोई पेशेंट है, तो आपको पहले ये चेक करना है कि भाई जो de addiction centre है उसमें क्या सिचुएशन है। तो गाइस ऑब्वियस सी बात है कि जो पर्सन आपको अपनी प्रेजेंस ऑनलाइन दिखा रहा है, सब कुछ आपके सामने रियलिटी आ रही है, तो गाइस ऑब्वियस सी बात है कि फिर ऐसे जो de addiction centre है उन पर फिर आपको क्या थोड़ा टेस्ट करना पड़ेगा। और गाइस बाकी का फिर ये है कि भाई आपको क्या है जो उसके आसपास लोग रहते हो या वहाँ पे किसी को क्या भर्ती वगैरह किया गया हो या वहाँ से कोई व्यक्ति सही हुआ हो तो आप क्या उससे संपर्क कर सकते हैं। और गाइस वहाँ से आपको क्या क्या है जो रियल जानकारी है, जो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जानकारी है वो आपको मिलेगी।
अब गाइस हो सकता है काफ़ी लोग comment बॉक्स में ये लिखें कि भाई सर मुझे बता दो एक अच्छा de addiction centre कहाँ है, ये काफ़ी लोग लिख सकते हैं comment बॉक्स में। तो गाइस मैं आपसे सिर्फ आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि भाई देखिए, मैं आपको किसी शहर का जानकारी पूरी तरीके से नहीं दे पाऊँगा। क्यों नहीं दे पाऊँगा? मैं आपको इसलिए नहीं जानकारी नहीं दे पाऊँगा क्योंकि देखिए आपको पता है कि इस देश में बहुत सारे de addiction centre खुल चुके हैं और गाइस सारे de addiction centre के बारे में जानकारी पता कर पाना बिल्कुल संभव नहीं है। गाइस जो रियलिटी होती है, रियलिटी का मतलब अंदर की बात, अंदर की बात तो आपको एक वही व्यक्ति दे सकता है जो वहाँ से सही हुआ हो, या फिर क्या है कि उसकी कोई ऑनलाइन प्रेजेंस वगैरह हो जहाँ पर आप चीज़ों को देख रहे हो। गाइस मैंने यूट्यूब पर काफ़ी चीज़ें सर्च की, तो गाइस जब हम यूट्यूब पर सर्च करते हैं तो गाइस काफ़ी चैनल्स आ जाते हैं जहाँ पे क्या है de addiction का वर्क होता है। तो गाइस वहाँ पर क्या है जो नशा मुक्ति केंद्र होते हैं वहाँ पर क्या है प्रॉपर में दिखाया जाता है भाई वो क्या कराते हैं, क्या उनका रूटीन होता है और जो de addiction centre उसको खोलने का क्या पर्पज़ है। गाइस कई बार तो क्या होता है कि भाई कुछ लोगों का पर्पज़ होता है भाई पैसा कमाना, तो गाइस जो पर्पज़ होता है वो इंपॉर्टेंट है। गाइस मैं आपको एक एग्जांपल के माध्यम से समझाना चाहूँगा। जैसे सपोज करिए आपने किसी बच्चे को पढ़ाने के लिए एक ट्यूशन लगाया, सपोज करिए आपने बच्चों को पढ़ाने के लिए ट्यूशन लगाया। अब गाइस जो बच्चा है वो कैसे पढ़ेगा? जैसे टीचर पढ़ाएगा। अब टीचर जो पढ़ाएगा जिस तरीके से गाइड करेगा उसी के अकॉर्डिंग बच्चा क्या परफॉर्म करेगा। अब गाइस होता क्या है, बच्चा वही है, लेकिन जब आप कई बार टीचर को चेंज करते हैं तो आपको पता चलता है कि भाई बच्चा हमारा और अच्छा करता जा रहा है, बच्चा हमारा और ज़्यादा अच्छा करता जा रहा है। तो गाइस सेम उसी तरीके से यदि आपको लग रहा है भाई आप कहीं करा चुके हैं भर्ती de addiction centre में, आराम नहीं मिल रहा है या कुछ प्रॉब्लम्स हो रही हैं, तो गाइस ये आप चीज़ समझ लो कि भाई हो सकता है वहाँ कुछ प्रॉब्लम्स हों, हो सकता है जो आपसे पेशेंट बता रहा हो हो सकता है सच हो, हो सकता है गलत भी हो। अब देखिए पेशेंट क्या है कई बार सही भी बताता है, कई बार हो सकता है गलत भी बताता है। अब गाइस देखिए उस जगह क्या है आपको ये सोचना पड़ेगा, अपना पेशेंस रखना पड़ेगा कि भाई हम क्या है दूसरी जगह कोशिश करें। गाइस देखिए क्या है कि ये सब चीज़ें जो हैं जो आपको बताई जा रही हैं इनका कोई मतलब क्या है, एक बिल्कुल कहते हैं ना कि भाई सॉलिड मतलब कहते हैं बिल्कुल रियलिटी जो घुस के होती है वो आपको बिल्कुल कोई एक्चुअली नहीं बता सकता है। गाइस कई बार आपने देखा होगा कि भाई जैसे सपोज करिए, जैसे आपने देखा होगा, होगा कि भाई कुछ लोग क्या है सिगरेट पीते हैं। अब सिगरेट पीते हैं तो क्या है दिन भर में हो सकता है दो दो डिब्बी पिए जा रहे हो, हो सकता है चार चार डिब्बे पिए जा रहे हो, तो गाइस उनका एडिक्शन अलग टाइप का है। अब गाइस देखिए जो एडिक्शन लोग करते हैं जो सरकार ने बैन कर रखे हैं, तो गाइस जो सरकार ने बैन कर रखा है अगर आप उन चीज़ों का एडिक्शन करते हैं तो आपकी जो मेंटल कंडीशन है वो गड़बड़ होने लगती है। और गाइस कुछ ऐसी बीमारियां भी हो जाती हैं लोगों में जिनके कारण एडिक्शन करने का मन भी करता है। जैसे सपोज करिए कोई पर्सन है, उसको सपोज करिए उसकी बॉडी में पेन होता है, सपोज करिए अगर किसी पर्सन की बॉडी में पेन होता है और उसने क्या है दवाइयाँ खाना शुरू कर दिया दर्द की, सपोज करिए। अब गाइस वो आपका मैन भी हो सकता है, आपका वोमेन भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है उस जगह। और गाइस जब वो खाता जाएगा, दवाइयाँ खाता जाएगा, तो गाइस कोई भी दवाई खाना विदाउट रीजन क्या है, एक नशा है। कोई भी दवाई आप खाओ, चाहे आप बुखार की खाओ, चाहे आप दर्द की खाओ, गाइस वो एक नशे की कैटेगरी में फिर आने लगता है। और गाइस जब वो व्यक्ति उसका एडिक्ट हो जाता है तो फिर अगर वो उस चीज़ को नहीं खाएगा तो बॉडी में क्या है थोड़ा अजीब सा लगेगा, मतलब कहीं ना कहीं उसको क्या प्रॉब्लम होगी, चिड़चिड़ापन रहेगा उसके अंदर, उसका किसी से बात करने का मन नहीं करेगा। और अक्सर ये भी एक चीज़ देखिए देखिए कि भाई फ़ोन में वो अक्सर घुसे रहेंगे। तो गाइस ये सब समस्याएं क्या है सामने आती रहेंगी। तो गाइस इसके लिए देखिए बात यही है कि भाई एक प्रॉपर क्या है आपको एक क्रिएट माहौल है वो करना पड़ेगा। अगर आप ये सोचते हैं कि भाई ऐसे सब कुछ हो जाएगा तो भाई ये सब चीज़ें करना क्या थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और गाइस कहीं ना कहीं जो इलाज है वो कराना पड़ेगा। अगर आप भाई सोचते हैं कि भाई उसको उसके हाल पे छोड़ दें, तो गाइस यदि आपने उसी हाल पे छोड़ दिया पेशेंट को तो फिर वो क्या है बहुत ही बुरी अवस्था में पहुंच जाएगा। और गाइस आप जैसे सोचते हैं कि भाई पागल जैसा बिहेवियर, तो बिल्कुल पागल जैसा बिहेवियर हो जाएगा। तो गाइस इस जगह क्या है जो गार्जियन होते हैं उनको क्या है काफ़ी क्या है अपने अंदर पेशेंस बना के रखना पड़ता है। और गाइस जो इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे मैं एक बात बस यही कहना चाहूँगा कि यदि आपके आसपास कोई ऐसा पेशेंट है तो गाइस उसके अंदर की चीज़ों को समझने का आप कोशिश कीजिए और ज़्यादा उसके साथ क्या रिएक्ट मत कीजिए। कोशिश करिए अपना पेशेंस बनाने की, बिकॉज आप भी सोसाइटी के नागरिक हो। और गाइस इस सोसाइटी में अगर आप अच्छा चेंज लाना चाहोगे तो गाइस डेफिनेटली एक अच्छा चेंज होके आएगा। और गाइस चीज़ों के प्रति आप लोगों को अवेयर कीजिए। गाइस जो भी आप जानते हो उस चीज़ को अगर आप फैलाओगे डेफिनेटली एक अच्छा नाम और एक अच्छा पैसा ज़रूर कमाओगे। गाइस डेफिनेटली मैं आपसे कह रहा हूँ कि एक अच्छा नाम और एक एक अच्छा पैसा ज़रूर कमाओगे। गाइस यदि आपके पास कोई भी एक जानकारी है, मैं आपसे कह रहा हूँ अगर आपके पास एक कोई भी जानकारी है, अच्छी जानकारी है और आप उसके बारे में प्रॉपर नॉलेज रखते हैं, तो गाइस यदि आप यूट्यूब पर भी वीडियो डालना शुरू करते हो और अपना चैनल मोनेटाइज वगैरह करा लेते हो तो गाइस डेफिनेटली वहाँ से आप काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हो। गाइस कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि भाई जब आप सोसाइटी के लिए काफ़ी अच्छा कर रहे होते हो तो गाइस वो चीज़ें क्या हैं ऑटोमेटिक क्या है वायरल हो रही होती हैं। और गाइस जब चीज़ें वायरल होती हैं तो डेफिनेट बात है कि भाई वो एक अच्छा आउटकम आपके लिए लेके आते हैं। गाइस एक मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगा। गाइस अभी एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था, बचपन का प्यार भूल ना जाना। गाइस जो बचपन का प्यार है वो एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल होता है। गाइस देख लीजिए कुछ ही समय में वो बच्चा कितना ज़्यादा पॉपुलर हो गया।
तो गाइस ये किसी को नहीं पता कि भाई क्या आगे क्या होने वाला है, बट एक बात ये कहेंगे कि भाई पेशेंस के साथ यदि काम किया जाएगा डेफिनेटली सारी चीज़ें अच्छी होंगी। और गाइस इन सब चीज़ों के लिए यदि आप डॉक्टर के कांटेक्ट में रहेंगे, जैसे अगर डी एडिक्शन करना है, अगर एडिक्शन की लत लग चुकी है पेशेंट को, तो अगर आप डॉक्टर के कांटेक्ट में जितना रहेंगे वो उस पेशेंट के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और जो रियलिटी है पेशेंट की वो अगर आप बताएंगे, अगर सपोज करिए पेशेंट कोई एक हरकत कर रहा है, हरकत का मतलब जैसे गुस्सा करना या फालतू चिड़चिड़ाना, मतलब जो एक्टिविटी कर रहा है, अगर वो पेशेंट की एक्टिविटी अगर आप डॉक्टर को सही बताएंगे तो फिर फ़ायदा क्या है, बिल्कुल डेफिनेटली अच्छा मिलेगा। और यदि आप कुछ चीज़ों को छुपाएंगे तो फिर देखिए क्या पेशेंट जो कंडीशन है वो और ख़राब होती जाएगी। गाइस मैंने आपको ये चीज़ें समझाने का बहुत अच्छे से प्रयास किया, आपको समझाया। और गाइस मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। और गाइस इस वीडियो पाने के अपने को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन मिलता है, क्योंकि हम आपके लिए वीडियो लाते रहते हैं। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।